पीस फरवरी को पढ़ने वाले मतदान में ड्यूटी में लगे चतुरत स्रेणी के करमचारी की हत्या के मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार किया जनपद में कोतवाली अजीतमल छेतर के अंतरगत ग्राम हलावा के पास बंबे की पटरी भरी का ग्यात शव मिलने की सूचना प्राप्त हुई थी तो वहीं सूचना पर पहुंचे पुलिस ने मौके पर पहुंच कर आवश्यक कारवाई कर शव की शिनाक्त की थी इस मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफतार किया है जीतमल थानच शेतर में एक डेड़ बॉडी जिसकी पहचान मृतक दिनेश कुमार के नाम से हुई थी यह डेड़ बॉडी पॉलिंग वाले दिन वहां प्राफ्थ हुई थी जिस दिन हमारे जन्पध वरईया में चुनाओ था और डेट बॉडी जब इसकी मिली तो इसकी पहचान हुई कि ये पोलिंग ड्यूटी पे ही रवाना था और इसकी वही पर पोलिंग ड्यूटी अजीत्माल शेत्र में लगी हुई थी जब इनके घरवालों दोरा तहरीड दी गई और इसमें जांच की गई तो इसमें पाया गया कि ये जो मृतक जिनेश कुमार हैं इनका अपने ही एक रिश्दारी में एक लड़की के साथ संबन्थ है और उस लड़की के साथ इन्होंने विवाह करने से मना कर दिया था उसको पूष्देश मानते हुए जो में अभियों गरफतार मोहित कुमार है जो उस लड़की का भाई ठाव उसने रंजिश्मानते हुए इसको पहले खिलाने उत्देश यही था कि क्योंकि इनकी बहन के साथ इनके पहले से संबन थे और अचानक से शादी करने से इंकार कर दिया, उसको द्वेश मानते हुए मोहित और इनके अनसाती जिसमें प्रदीप सत्वीर राजे, जो इनके साथ पहले गुरगाओं में किसी होटल में काम करते थ तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ, बेल आइकॉन दबाना न भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद, आप हमें इंस्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं, हमारे at the rate to jmtnewsflash